एक ही तरह से बैगन का पकौड़ा या भरुआ या सब्जी खा के बोर हो चुके हैं तो डिफरेंट तरीके से बैगन भरुआ पकौड़ा का रेसिपी ट्राई कीजिए एक बार, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे और जो भी खाएंगे खाते रह जाएंगे। इतना स्वादिष्ट ये भरुआ बैगन का पकौड़ा बनके तैयार होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो भरुआ पकौड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हम आलू का मसाला बनाएंगे जो बैगन में हम भरेंगे। इसके लिए हम कढ़ाई को गर्म कर लिए थे। कढ़ाई में डाल दिए एक चम्मच सरसों का तेल, आधी छोटी चम्मच जीरा और एक महीन कटा हुआ प्याज। इन सबको भून लेंगे थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं भूनेंगे, बस थोड़ा सा भूनेंगे। बहुत ही फटाफट वाला रेसिपी है, बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाते हैं। तो एक बार इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन ग्रेट करके। तो यहाँ पे हम हरी मिर्च डालना भूल गए हैं, तो आप अपने अनुसार तीखा डाल लीजिएगा इसमें। तो हम यहाँ पे मिर्च नहीं डाले हैं, तो स्वाद अनुसार हम नमक डाल देते हैं। साथ में हल्दी का पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डाल देंगे, धनिया पाउडर डाल देते हैं थोड़ा सा, और थोड़ा सा हम जीरा पाउडर डाल देंगे। तो हम हरी मिर्च डालना इसमें भूल गए हैं, तो इसीलिए हम तीखा वाली लाल मिर्च का पाउडर डाल दिए हैं एक छोटी चम्मच के करीब। तो इन सभी को हम मिला दिए हैं, मिल चुके हैं मसाला अच्छे से। अब धनिया का पत्ता थोड़ा सा हम डाल देते हैं और इन्हें भी हम मिला देंगे अच्छे से। तो ये भी मिल चुके हैं। अब हम यहाँ पे उबले हुए आलू लिए हैं, तो तीन उबले हुए आलू हैं, इसे हम कद्दूकस कर दिए हैं ताकि मिलाने में ज़्यादा परेशानी ना हो, जल्दी मिल जाए। ये ये मेरी खुद का बनाया हुआ रेसिपी है। एक दिन हम घर में ऐसे ही ट्राई किए थे, ये वाला बैगन का भरुआ आलू का मसाला थोड़ा सा बचा हुआ था तो ट्राई किए थे, तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना था, घर में सभी को बहुत पसंद आया। तो मैं सोची यूट्यूब में भी शेयर करती हूँ, आप सभी को भी पसंद आएगा ये रेसिपी। तो आलू का मसाला मिल चुके हैं, बन चुके हैं, आलू मसाला तैयार हो चुके हैं। तब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं, आलू को साइड में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो जब तक आलू का मसाला ठंडा हो रहा है तब तक हम एक तैयारी और कर लेते हैं। तो गर्मा गर्म में आपको नहीं बैगन के ऊपर में स्टॉप करना है, नहीं तो बैगन सॉफ्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे जब तक हम दूसरा तैयारी करेंगे तब तक आलू का मसाला ठंडा हो जाएगा। तो दूसरा तैयारी में हम लिए हैं चार पाँच चम्मच के करीब गेहूं का आटा और चार पाँच चम्मच के करीब चावल का आटा। तो चावल और गेहूं का आटा हम इसमें डाल दिए हैं। अब हम इसमें डाल दिए धनिया का पत्ता, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। आधी छोटी चम्मच के करीब हम हल्दी का पाउडर डाले हैं। साथ में ही हम डाइजेशन के लिए अजवाइन डाल रहे हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा जीरा। तो आधी छोटी चम्मच के करीब हम जीरा डाल दिए हैं। अब एक छोटा चम्मच के करीब हम इसमें चिली फ्लेक्स डाल रहे हैं। तो ये नाश्ता अपने आप में बहुत ही ज़्यादा चटपटा बन के तैयार होते हैं, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। अब हम इसमें डाल देते हैं एक बड़े चम्मच भर के सफ़ेद वाली तिल। तो तिल से नाश्ता का लुक अच्छा आता है, तो इसीलिए हम डाले हैं, आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा करके पानी डालेंगे और इसका हम गाढ़ा सा घोल बना करके तैयार कर लेंगे। तो घोल हमें ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, नहीं तो बैगन पे अच्छे से कोट नहीं हो पाएंगे अगर घोल को पतला कर देंगे तो। तो आपको यहाँ पे गाढ़ा ही घोल रखना है। तो घोल बन करके तैयार हो चुके हैं। बहुत ही आसान नाश्ता का रेसिपी है, तो आप इसे ज़रूर एक बार बनाइएगा।
वीडियो देखते देखते आप यहाँ तक आ चुके हैं और रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। तो घोल बन करके तैयार हो चुके हैं। तो इधर आलू का मसाला भी ठंडा हो गया है। तो दो चम्मच के करीब हम आलू का मसाला हाथ पे लेंगे और नींबू का जैसे इसे हम गोल कर लेंगे पहले अच्छे से और फिर हथेली में बीच में रख करके दबा देंगे दोनों हथेली से। तो ये टिक्की के जैसे बन जाएगा। तो इसी तरह का हमें टिक्की बना लेना है। तो एक ठो टिक्की हम बना लिए हैं, दूसरा टिक्की भी हम बना के दिखाते हैं आपको। तो दूसरा टिक्की भी सेम तरीका से ही बनाना है। दो चम्मच के करीब हम स्टफिंग लेंगे, आलू मसाला लेंगे और इसे भी गोल कर लेंगे और हाथ के हथेली में बीच में रख करके इसे हम इस तरीके से थोड़ा सा दबा करके चपटा कर देंगे, टिक्की के जैसे बना लेंगे। तो दूसरा टिक्की भी बन चुके हैं। अब हम दूसरा तैयारी कर लेते हैं। और ये वाली बैगन का भरुआ पकौड़ा इतना स्वादिष्ट लगते हैं, जो बैगन खाना पसंद नहीं करते हैं वो भी बैगन के दीवाने हो जाएंगे। तो हम यहाँ पे बैगन को इस तरीके से गोल गोल कट किए हैं, पूरा पतला पतला स्लाइस। तो इसमें हम एक ठो आलू का टिक्की उठाएंगे और इसमें डाल देंगे। तो आपको बैगन ज़्यादा ठीक नहीं रखना है, मोटा नहीं करना है, पतला ही पीस कटना है, इस काटना है इसको। अगर ज़्यादा मोटा पीस कर दीजिएगा तो फिर आलू का जो मसाला बीच में रख रहे हैं और ऊपर से एक ठो बैगन का स्लाइस हम इस पर चिपकाएंगे तो ज़्यादा मोटा हो जाएंगे तो उतना स्वादिष्ट पकौड़ा नहीं बनेंगे। तो इस बात को आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि बैगन आपको बहुत ही पतला कट करना है। तो अब दूसरा बैगन का पीस हम इसके ऊपर में रख दिए हैं और इस तरीके से थोड़ा सा दबा दिए हैं तो अच्छे से सेट हो जाते हैं ये बैगन के ऊपर में। तो दूसरा का भी हम सेम तरीका से ही रखेंगे। और एक बैगन का स्लाइस लेंगे, आलू का टिक्की इस तरीके से रख के इसके ऊपर में हम सेट कर देंगे इसे अच्छे से। और बैगन जितना पतला रहेंगे उतना ही स्वादिष्ट नाश्ता बनेंगे। आलू का मसाला जो बनाए हैं उसका चटपटा फ्लेवर रहेंगे और बैगन को ज़्यादा मोटा कर दीजिएगा तो फिर बैगन का ही ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो हम दूसरा भी सेम तरीका से इस तरीके से आप थोड़ा सा दबा करके इसे सेट कर लीजिएगा अच्छे से, बहुत ही आसान है। तो हम दो ठो बैगन का टिक्की बना करके रख लिए हैं, सभी को हम सेम तरीके से बना लेते हैं। तो सभी बन चुके हैं। यहाँ पे हम गैस पे तेल गरम होने के लिए रख दिए हैं कढ़ाई में और तेल गरम हो चुके हैं। तब जो घोल बना करके रखे थे चावल आटा और गेहूं का आटा से, तो उस घोल में हम इस तरीके से बैगन को डीप करेंगे और तेल में हम डाल देंगे। तो यहाँ पे आपको गैस का फ्लेम हाई रखना है। हाई फ्लेम पे आपको दो मिनट तक बैगन को सेकना है। तो चम्मच से थोड़ा सा करके हम इस पीस को हिला देंगे और ऊपर से तेल थोड़ा सा चम्मच से इस तरीके से डाल देंगे ताकि ऊपर से भी अच्छे से सेकने लगे। तो ये बहुत ही जल्दी सेक जाते हैं। तो हाई फ्लेम पे हम सेकेंगे कलर चेंज होने के लिए और क्रिस्पी होने के लिए हम इसे धीमी आंच पे सेकेंगे। तो इसका साइड हम चेंज कर देते हैं। दो से तीन मिनट हो चुके हैं इसे सेकते हुए हमें। तो हम यहाँ पे गैस का फ्लेम लो कर देते हैं ताकि बैगन अच्छे से पक जाएंगे अंदर तक और क्रिस्पी हो जाएंगे। तो इसे पकाते हुए हमें तीन से चार मिनट हो चुके हैं मीडियम फ्लेम पे और बैगन बहुत ही अच्छे से सेक चुके हैं। साइड चेंज करते हुए इसे आपको क्रिस्पी कर लेना है। बहुत ही स्वादिष्ट बैगन का भरुआ पकौड़ा बनके तैयार हो चुके हैं।
देख सकते हैं तो इन्हें हम प्लेट में निकाल लेते हैं और जो बचे हुए हैं सभी को हम सेम तरीका से ही तल लेंगे। तो जितने भी पकौड़ा था बन के तैयार हो चुके हैं। तो उम्मीद करते हैं ये भरुआ बैगन का पकौड़ा का रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो जैसे पनीर का पकौड़ा हम बनाते हैं, आलू मसाला बीच में रख के उसी तरह का पकौड़ा बन के तैयार हो चुके हैं, देख सकते हैं आप। तो एक ठो पकौड़ा को हम आपको कट करके भी दिखाए हैं, देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बने हुए हैं। तो आप इसे एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, जिसे भी खिलाइएगा सब आपके फ़ैन हो जाएंगे।